श्रीमत भागवत सब्ताग न्यानी यगन जेवा वक्ता पुझे श्री व्रजराज कुमार जी महोदय कथाना चौथा दिवसे हच्चारोनी संख्या मा भाविक श्रोताओ कथा मा उंटी पड़्या अकोटा स्टेडियम मा चाली रहे श्रीमत भागवत सब्ताग न्यानी यगन जेना वक्ता पुझे श्री व्रजराज कुमार जी महोदय श्री छे कथाना चौथा दिवसे हज्चारोनी संख्या मा भाविक श्रोताओ कथा मा उंटे पड़्या हता आत्मकल्यान माटे शू करव प्रभूने केवा भक्त प्रिय होई छे वगेरे विशयों पर पुझेश्री एक प्रकाश पाड़े हतो पुझेश्री ए समझाव यूके भगवान ने अद्रिष्टानी भक्ती गमे छे औने द्रेश इर्षा वगरना भक्तो प्रिय छे औने आपने कोईने अगर सूख न थ आपी शक्ता तो तेना थी इर्षा औने द्रेश नहीं करवू जोई ए कोईनी उन्नाती धती होई कोईनी खुशी थती होई ये सहज भाव थी जोई शकनार बहुच ओछा लोको होई छे कोईनी आगर वत्ता जोईने कोईनी खुशी माँ खुश थाई औने दुखी माँ दुख आवे एवा लोको प्रभू ने प्रिय होई छे इर्षा द्रेश आपनने जेना थी थाई छे एने कशो फरक पड़वानों न थी पन आपने एना कारणी नकारात्मक थेई जता होई आपना अंत करण पर पड़ तेनों प्रभाव पड़े छे अने आवा नकारात्मक व्यक्ती ने प्रभू प्राप्ती तो दूर्नी वाद छे कारंके प्रभू उत्तम वस्तुना मुकता छे सजानन दीत प्रसन्न मनवाडा भक्त एमने गमे छे द्रेश नकारात्मक ता अने जीव प्रभू थी दूर्थे जाई छे पन अगर आपना वीचारों सकारत्मक हशे अने प्रशन्न चीत हशे तो प्रभू चक्कस प्रसंता थी आपनने स्विकार शे अवा घणा वीशय उने स्पष्ट करीने पुजे श्रीये सुन्दर समझ कथा मापी हती अने श्रोत अने नंद महस्व नो पण भव्या आनंद लिधो हतो जोता कदाच काले गोर्धन लिलामा पन आंती पन वदारे वैस्टाव उपसित रहसे ठाकोजी ने धरावा माटे पोद्पताना गरे थी अलग अलग रिते आउन अभी वांगियो ने सामगरियो धरावा माटे लाई ने आउसे तद उप्रान परम्दीवा से रुक्स्मानी विवा चे तो मने लागे चे कदाच आंती पन वदू वैस्टाव उपसित रहसे